Welcome to Sansar Green. बरसात का मौसम आ गया है और ऐसे में प्लांटेशन की लोगों के बीच जैसे होड़ सी लग जाती है। वृक्षारोपण के हर किसी के अपने अपने कारण होते हैं। कोई जन सेवा के लिए करता है, कोई प्रकृति सेवा के लिए, तो कोई पॉपुलैरिटी गेन करने के लिए। वजह चाहे जो भी हो, लेकिन कौन सा वृक्ष लगाना है ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। शायद आपको अजीब लगे, लेकिन पिछले 70-75 सालों में पीपल, बरगद और नीम जैसे वृक्षों का सरकारी स्तर पर लगाया जाना लगभग बंद हो चुका है। कारण जानते हैं? ये पेड़ महंगे पड़ते हैं और सरकारी योजना में सस्ते पेड़ों से काम चलाने की कोशिश की जाती है। फलदार वृक्ष वैसे ही नहीं लगाए जाते सड़कों के किनारे, उनके पीछे अनेक तर्क दिए जाते हैं। ऐसे पेड़ बल्कि लगाए जाते हैं जिनको जानवर भी ना खाएं। आप सोचिए, जो हमारे लायक नहीं, जो हमारे जानवरों या पशु पक्षियों के लायक नहीं, क्या वो हमारे पर्यावरण के लिए अनुकूल है? कदापि नहीं। हम सभी जीवित या निर्जीव जो भी हैं, हम एक इकोसिस्टम का हिस्सा हैं और इसमें हर किसी की उपस्थिति और अनुपस्थिति से इकोसिस्टम पर असर पड़ता है। हमने विदेशी यूकेलिप्टस और गुलमोहर लाकर सड़कों के किनारे लगा दिया। इसके पत्ते जानवर नहीं खाते और ये किसी के काम का नहीं है। पर जो देसी पेड़ थे और जिन्हें पूजनीय माना जाता था, उन्हें लगभग भुला दिया है। अब जब वायुमंडल में रिफ्रेशर ही नहीं रहेगा तो गर्मी तो बढ़ेगी ना, और गर्मी बढ़ेगी तो धरती का पानी भाप बनकर उड़ ही जाएगा। अपने बचपन से ही हमने नीम के वृक्ष के सैकड़ों फायदे सुने हैं और जानते हैं, पर एक बार अपने घर से लगभग 100 मीटर तक चहलकदमी करके देख लीजिए कि क्या आपको कहीं भी आसपास नीम का कोई वृक्ष दिखता है जिसकी आप एक शाखा दातुन के लिए तोड़ लें या कुछ पत्ते ही तोड़ लें जिसे चावल दाल जैसे अनाज की डिब्बी में या बिस्तर के नीचे रख सके ताकि इन्फेक्शन ना फैले किसी तरह का। नहीं ना, क्योंकि हमने वृक्ष लगाना छोड़ दिया है और पुराने वृक्ष हमने छोड़े नहीं हैं। अगर सड़कों के किनारे हर 500 मीटर की दूरी पर भी एक पीपल का पेड़ लगाया जाए तो आने वाले कुछ साल में ही देश प्रदूषण मुक्त बन जाएगा। पीपल के पत्ते का फलक काफी अधिक चौड़ा होता है और इसकी डंठल काफी पतली होती है। यही वजह है कि शांत मौसम में भी इसके पत्ते लगातार हिलते रहते हैं और पंखे की तरह हवा करते हैं। इतना ही नहीं, स्वच्छ ऑक्सीजन तो देते ही हैं। वैसे भी पीपल को वृक्षों का राजा कहा गया है और इसकी वंदना तो हमारे धर्म शास्त्रों में हमारे श्लोकों के जरिए भी की गई है। मूलम ब्रह्मा त्वचा विष्णु सखा शंकर मेव च पत्रे पत्रे का सर्वदेवानाम वृक्षराज नमस्तुते। अर्थात इस वृक्ष के मूल में स्वयं सृष्टि के रचयिता ब्रह्मा जी, तो इसकी त्वचा यानी छाल में भगवान विष्णु और इसकी शाखाओं में भगवान शिव का वास होता है। इसके पत्ते पत्ते में भगवान का, देवताओं का वास होता है, यानी यह वृक्षराज है और यह नमस्कार करने योग्य है, वंदना करने योग्य है। ये शास्त्र विज्ञान सम्मत होते हैं और इनमें जो बातें कही गई हैं वो सिर्फ कहने के लिए नहीं कही गई हैं, अमल में लाने के लिए कही गई हैं।
जब आप एक यूकेलिप्टस का पेड़ लगाते हैं तो आसपास के 500 मीटर की जमीन बंजर हो जाती है, वहाँ कोई पौधा नहीं उग पाता है। कोई जानवर इसमें मुंह भी नहीं लगाएगा क्योंकि ये खाने योग्य है ही नहीं। और आपको हमें इससे क्या फायदा होता है? इसकी तो सूखे पेड़ की लकड़ी भी जलावन के काम नहीं आ सकती। वहीं अगर धर्म की बात करें तो ना सिर्फ सनातन या हिंदू धर्म में बल्कि बौद्ध धर्म में भी इस वृक्ष की बहुत मान्यता है। क्या आप जानते हैं कि भगवान बुद्ध को जिस बोधि वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वह भी पीपल का वृक्ष था? यकीन ना हो तो Bodh Gaya जाएं और वहां पर बोधि वृक्ष अपनी आंखों से देखें। यह पीपल का वृक्ष है जो अनादिकाल से वहां खड़ा है। अब थोड़ी बात बरगद या वट वृक्ष की कर लेते हैं। ये सनातन धर्म में पूजनीय भी है और उत्तर भारत से लेकर दक्षिण भारत तक वट वृक्ष की पूजा की ही जाती है। वट सावित्री का व्रत तो पूरे भारत में धूमधाम से मनाया जाता है। इसके अलावा नीम के गुणों से कौन वाकिफ नहीं है। नीम हर घर की जरूरत भी है, सबकी पसंद भी है। दोस्तों, Sansar Green हमेशा से वृक्षारोपण और धरती को हरा भरा करने के उद्देश्य से काम कर रहा है। अगर आपको इसमें हमारी मदद चाहिए तो बेहिचक हमसे संपर्क करें। यदि फलदार वृक्ष लगाना आपके लिए संभव नहीं है तो बरगद, पीपल और नीम के वृक्ष आप सड़कों के किनारे लगाइए या खाली पड़ी हुई किसी भी सरकारी या गैर सरकारी जमीन पर लगा दीजिए। कितना लगाना है वो हम बताते हैं। बरगद एक लगाइए, पीपल रोपे पांच, घर घर नीम लगाइए, यही पुरातन सांच। यानी ये बातें तो हमारे ग्रंथों में पहले से लिखी हैं, बस आपको जानना है। यह दोहा दरअसल वृक्षारोपण में पौधों का रेशियो बता रहा है। ईच हाउस यानी जितने भी घर हैं, हर घर के ऊपर एक नीम का पेड़ होना चाहिए। अगर आप एक बरगद का वृक्ष लगा रहे हैं तो पांच पीपल का वृक्ष भी लगाएं। पहले गांव की हर चौपाल बरगद, नीम या पीपल के वृक्ष के नीचे ही लगती थी। सोचा है क्यों? ठंडी छांव के साथ शुद्ध ऑक्सीजन भी मिलता था। इन वृक्षों को लगाने से विश्व ताप मिट जाए, होए हर जन मन गदगद, धरती पर त्रिदेव हैं पीपल, नीम और बरगद। सलाह अच्छी लगी हो तो जन जन तक फैलाइए और एक सब्सक्राइब का बटन दबाकर Sansar Green परिवार में मिल जाइए।